Hello dear student, तो हम देख रहे थे Phycology का लेक्चर। यहाँ पे हमने part lecture number one, lecture number two cover कर लिया है। अगर अभी आपने lecture number one and two नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करके या चैनल पे जाके देख सकते हैं इजीली। तो मोस्टली हमने हैबिट देख लिया था एल्गी का, थैलस ऑर्गेनाइजेशन देख लिया था। आज मोस्टली हम बात करेंगे सेल स्ट्रक्चर ऑफ एल्गी, और यहाँ पे हम बात करेंगे सेल वॉल और Flagella के बारे में एल्गी का। तो आपको तो पता है सेल वॉल और Flagella से एल्गी से क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस, कौन सा सेल वॉल कहाँ पे होता है, किसका Flagella कैसा होता है। तो चलिए बिना टाइम गवाए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप वीडियो के लिए प्लीज़ लाइक का बटन दबा दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए ताकि वो भी देख पाएँ और कुछ सीख पाए नया। ओके, नया तो नहीं है, सब कंजरो ही है। मैं बताऊंगा थोड़ा सा, शायद आपको और अच्छे समझ में आ जाए। आपने कहीं से पढ़ा हो, सिंह पांडे जैन से तो ना समझे हो, लेकिन यहाँ पे आपको शायद समझ में आ जाए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि आपको पता है जो भी एल्गी है, एल्गी को हम तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि प्रोकैरियोटिक एल्गी हो सकते हैं, मीजोकैरियोटिक एल्गी हो सकते हैं और यूकैरियोटिक एल्गी मोस्टली होते हैं। ठीक है, तो जैसे प्रोकैरियोटिक एल्गी क्या होते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी होते हैं। तो आप यहाँ पे उसका सेल स्ट्रक्चर आपको पूरा प्रोकैरियोटिक के टर्म में जाना है कि प्रोकैरियोटिक का सेल वॉल बना होता है पेप्टिडोग्लाइकान का, वहाँ पे न्यूक्लियाइड होता है, ठीक है, राइबोसोम्स होते हैं, थैलोकॉइड दिख रहा है, ठीक है, बात कर सकते हैं। सेल मेम्ब्रेन सब में कॉमन होता है, ठीक है, वहाँ पे म्यूकोपॉलीमेरिक सेल वॉल, तो ये हो गया। मीजोकैरियोटिक की अगर हम बात करेंगे तो आगे आप देख सकते हैं मीजोकैरियोटिक सेल में क्या होता है। जैसे प्रोकैरियोटिक में क्या होता है, वहाँ पे हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट होता है, ठीक है, आपका। और मीजोकैरियोटिक में क्या होता है, न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, हिस्टोन एब्सेंट होता है, ये सब बातें हैं। तो लेकिन डायटम में मोस्टली बात करें तो यहाँ पे देखिए एपीथीका एंड हाइपोथीका वाला जो कॉन्सेप्ट है, हाइपोथीका एंड एपीथीका बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछ सकता है कि एपीथीका एंड हाइपोथीका आपको कहाँ पे देखने को मिलता है, तो आपको बताना पड़ेगा डायटम होता है। ठीक है, दो क्लासेस होती है इसकी, सेंट्रल्स एंड पिनेल्स। आपको ये आप पढ़ लेंगे, आगे मैं पढ़ाऊँगा जब डायटम में बताऊँगा तो वहाँ पे आपको सेंट्रल्स और पिनेल्स के बारे में बताऊँगा। लेकिन आपको याद रखना है कि भाई रैफी, ठीक है, रैफी, रैफी देखिए यहाँ पे दिया गया नहीं है, ठीक है, सूचर प्लेट ये सब करके, और रैफी यहाँ पे मेंशन नहीं है, लेकिन raphe, hypotheca and epitheca and caulum तो आपको कहाँ पे मिलता है, डायटम में मिलता है। चलिए आगे हम बात करते हैं। uh, कुछ पॉइंट यहाँ पे है, मैं थोड़ा और जूम करके पढ़ाता हूँ ताकि आपको सही से दिखे। तो वो एक एल्गी है फोर फायरा लिनियरिस करके, ओके, तो फोर फायरा लिनियरिस रेड एल्गी है। यहाँ पे मिनिमम नंबर ऑफ क्रोमोसोम, ठीक है, या तो आप एक एंजियोस्पर्म भी होता है हैप्लोपैपस ग्लेसिलिस, वहाँ भी दो होता है। सबसे छोटे क्रोमोसोम फंजाई में मिलते हैं, zero point two five micron metre का होता है। तो एल्गी अगर जैसे पूछे चार एल्गी दे दे, वहाँ पे फोर फायरा रह है कि स्मॉलेस्ट नंबर ऑफ क्रोमोसोम कहाँ पे हो, तो आपको फोर पायरा मारना है। सबसे ज़्यादा क्रोमोसोम किस एल्गी मिलता है, वो होता है फाइव नाइन्टी टू, ठीक है, फाइव नाइन्टी टू होता है नेट्रियम डिजिटैलिस में, ठीक है, नेट्रियम डिजिटैलिस में आपका फाइव नाइन्टी टू क्रोमोसोम होता है, याद रखेंगे। फ्लैजला ऑफ यूकैरियोटिक एल्गी में nine plus two arrangement of the micro tubule ये सब देखा जाता है। फ्लैजला में nine plus two arrangement eukaryotic में, और प्रोकैरियोटिक एल्गी जो कि आपका uh, है वहाँ पे तो फ्लैजला एब्सेंट ही होता है, तो वहाँ अरेंजमेंट की आप बात ही नहीं करेंगे। एल्गी की जो सेल वाल होती है मोस्टली, अब हम सेल वाल के बारे में बात करेंगे, दो लेयर से मिलके बना होता है। आउटर लेयर जो होता है आपका पैक्टिन से मिलके बना होता है, पैक्टी पैक्टिन होता है, और इनर लेयर जो होता है सेलुलोस होता है, ठीक है। तो कभी कभी क्या होता है कि आप कहीं जा रहे हैं बरसात के मौसम में, टंकी पे नहा रहे हैं, तो आप फिसल के गिर पड़ते हैं। क्यों गिर पड़ते हैं? क्योंकि वहाँ पे स्लिपरी हो जाता है, स्लाइमी हो जाता है, आप सरक जाते हैं। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि वहाँ पे जो आपका पैक्टिन लेयर होता है ना, पैक्टिन लेयर, आउटर लेयर वाला पैक्टिन होता है जो, वो धीरे धीरे डिजॉल्व होता है वाटर में, ठीक है, और म्यूसिलेज बना लेता है, ठीक है, एल्गल सेल में। मेन कंपोनेंट आप एल्गल सेल वाल के बारे में बात करें तो सेलुलोज होता है, फंजाई में काइटिन होता है, याद रखेंगे। डायटम का जो सेल वाल होता है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कीजिए। डायटम का सेल वाल जो है आपका किससे मिलकर बना होता है? सिलिका से, ठीक है। ब्लू ग्रीन एल्गी जो कि प्रोकैरियोटिक नेचर के होते हैं, पेप्टिडोग्लाइकन और म्यूकोपॉलीमेरिक सेल वाल होता है, याद रखेंगे, ठीक है। फियोफाइसी का सेल वाल कैसा होता है? फियोफाइसी यानी कि ब्राउन एल्गी, ठीक है, उसका सेल होता है आउटर जो होता है वो एल्जिनिक एसिड का मिलकर बना होता है, इनर में जो होता है सेलुलोजिक होता है। तो आउटर जो होता है एल्गिन और फ्यूकोडिन का कॉन्सेप्ट पूछा जाए कि किस एल्गी में एल्गिन और फ्यूकोडिन देखा जाता है, तो आपको फियोफाइसी बताना होगा। एक कारा एल्गी है, उसका सेल वाल में कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन देखने को मिलता है, तो कारा, ठीक है, इसे हम क्या बोलते हैं, मड, मड एल्गी भी बोलते हैं क्योंकि ये मड में ग्रो करता है, ओके। आ, कुछ जगह है एल्गी की स्ट्रक्चर जहाँ पे सेल वाल एब्सेंट होता है, हम बात कर लेते हैं। सेल वाल जैसे एल्गी का जूस्पोर के बारे में आप जानते होंगे, जूस्पोर में कोई सेल वाल नहीं होता है, गैमिट में सेल वाल नहीं होता, नहीं तो फ्यूज नहीं। आपको मैंने थैलस ऑर्गेनाइजेशन पढ़ाया था, वहाँ पे अमीबॉइड फॉर्म बताया था, अमीबॉइड फॉर्म वाले एल्गी के पास सेल वाल नहीं होता, साइफोनस फॉर्म वाले एल्गी के पास सेल वाल नहीं होता, तो आप ये सब याद रखेंगे, ठीक है। एक कॉन्सेप्ट है पायरेनॉइड का, जो कि स्टोरेज आर्गन की तरह काम करते हैं एल्गी में। कोई भी फूड मटेरियल जो बनता है ना, फोटोसिंथेसिस के द्वारा एल्गी बनाते हैं, तो उसको स्टोर करके पायरोनॉइड के रखते हैं, ठीक है। पायरोनॉइड इंपॉर्टेंट हो जाए। पायरोनॉइड एक्चुअली होता क्या है, ये वाला आपसे पूछा जाता है। पायरेनॉइड ये प्रोटीनेशियस कोर होता है, ठीक है, ये प्रोटीनेशियस कोर होता है जिसको स्टार्ची सीड कवर किया रहता है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके, तो यही पायरोनॉइड होता है। स्टार्च सीड इसे कवर किया रहता है, प्रोटीनेशियस कोर होता है। तो ये हो गया सेल वाल के बारे में। देखिए सेल वाल में ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैं बता देता हूँ, सेलुलोजिक सेल वाल तीन है, डायटम का सिलिका का, ठीक है, कारा का किससे बन, बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का, आप वो देख लेंगे, और जो ब्राउन एल्गी है एल्गीन और फ्यूकोडिन का। तो यहाँ से चार पांच क्वेश्चन है जो सेल वाल से एल्गी के आपसे पूछे जाते हैं। आगे इंपॉर्टेंट वाले पर हम चलते हैं, फ्लैजला, ठीक है, अलग अलग ग्रुप में अलग अलग टाइप के फ्लैजला होते हैं।
ठीक है। क्लोरोफाइसी, क्लोरोफाइसी में कैसा फ्लैजिला होता है, आइसोकॉन्ट। आइसोकॉन्ट फ्लैजिला का मतलब है, जैसे मान लीजिए ये एल्गी है तो दोनों जो है बराबर बराबर रहें तो उसे आइसोकॉन्ट फ्लैजिला बोलते हैं। क्लोरोफाइसी में वन हो सकते हैं, टू हो सकते हैं, फोर हो सकते हैं, या तो जैसे उडोगोनियम की बात करें तो उसमें मल्टीपल फ्लैजिला हो सकता है, इक्वल होते हैं, एंटेरियर होते हैं, ठीक है, यहाँ एंटेरियर साइड से निकलते हैं। एक्रोनिमेटिक यानी कि इस पे मस्टिगोनिम्स जो होते हैं कांटे लाइक स्ट्रक्चर ना एब्सेंट होते हैं, ये नहीं होते हैं, स्मूथ होते हैं। मतलब अगर एक्रोनिमेटिक होता है, क्या बोलते हैं इसे, जैसे एक्रोनिमेटिक में जो मस्टिगोनिम्स होते हैं ना वो एब्सेंट होते हैं आपके, ठीक है। एक्रोनिमेटिक को हम बोलते हैं एक और विफ्लास टाइप का फ्लैजिला, ठीक है। तो ये होता है क्लोरोफाइसी में एक्रोनिमेटिक या विप्लास टाइप का फ्लैजिला, जहाँ पे मस्टिगोनिम्स या कांटे लाइक स्ट्रक्चर एब्सेंट होते हैं। ओके, तो क्लोरोफाइसी का आप समझ गए ना, आइसोकोंट होता है। आपका जेंथोफाइसी में क्या होता है, हेट्रोकॉन्ट होता है। जैसे जेंथोफाइसी मान लो ये ये एल्गी तो एक बड़ा होता है एक छोटा होता है, ठीक है। टू फ्लैजिला होता है, रियर रेयरली कभी कभी ज़्यादा, जैसे मान लीजिए वाउचेरिया की बात करें तो वहाँ पे ज़्यादा हो सकता है। अनइक्वल होता है, एंटीरियर होता है, ओके। एक एक्रोनिमेटिक होता है, ठीक है, एक स्मूथ होता है, स्मूथ मतलब की बात करें विप्लैश टाइप का, और एक टिंसल टाइप का। एक में मस्टिगोनिम्स, मस्टिगोनिम्स या आप जो भी कह लें पाया जाता है, ओके, लोकोमोशन करने के लिए, बीटिंग करने के लिए हेल्प करता है, ओके। अब चलते हैं फियोफाइसी पे। फियोफाइसी में हेट्रोकॉन्ट होता है, ओके, एक छोटा एक बड़ा। लेटरल होता है, लेटरल साइड से मान लीजिए मैं बना देता हूँ, ये आपका एल्गी है तो यहाँ से ऐसे ऐसे थोड़ा फ्लैजिला होता है, यहाँ एक छोटा एक बड़ा होता है। दो लेटरल अनइक्वल, एक, एक एक्रोनिमेटिक एक पेंटोनिमेटिक, मतलब एक विप्लेस और एक टिंसल टाइप का, ओके। एक अगला ग्रुप है बेसिलेरियोफाइसी। बेसिलेरियोफाइसी में मोस्टली जनरली एक फ्लैजिला होता है, एंटीरियर होता है और पेंटोनिमेटिक होता है, ओके। रोडोफाइसी और साइनोफाइसी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे कि रोडोफाइसी और phaeophyceae, sorry Rhodophyceae and cyanophyceae यानी red algae and blue green algae में फ्लैजिला एब्सेंट होता है। यहाँ पे कोई भी मोटाइल स्टेज इनके लाइफ साइकिल में नहीं पाया जाता है। रेड एल्गी में स्पर्मेसियम होता है जो कि अमीबॉइड मूवमेंट करके जाता है फर्टिलाइजेशन में, लेकिन यहाँ पे फ्लैजिला एब्सेंट होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे आपको सेल वाल और फ्लैजिला के बारे में बताया। मैं चाहूँ तो बहुत लंबी कहानी बना सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ, लेकिन वो सब हमें ज़रूरी नहीं है। हमें ज़रूरी ये है जब भी हम पढ़ाई कर रहे हैं ना, हमारे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि हम मेन कॉन्सेप्ट पढ़ें और एग्जाम में क्वेश्चन आया और हम सही करके आए हैं, ठीक है। और देखिए मैं एकदम सौ की सीधी एक बात बोलूँ तो आप सबको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको ज़्यादा इधर उधर भागने की ज़रूरत नहीं है। आपको जैसे मान लीजिए एल्गी है, आपको मान लीजिए कोई भी जैसे एल्गी है या कोई अदर सब्जेक्ट है आपको पसंद नहीं है, तो आपको सिर्फ एंट्रेंस तक पढ़ना है, एक आध सेमेस्टर तक पढ़ना है, इधर उधर लेके संभाल लेंगे। मान लीजिए एल्गी आपको पसंद नहीं है, जैसे मान लीजिए मुझे एल्गी पसंद नहीं है, तो मैं एल्गी पढ़ के एंट्रेंस निकाल दिया, फर्स्ट सेमेस्टर पास कर दिया, फिर ख़त्म एल्गी। एल्गी तो दोबारा आएगा नहीं, क्योंकि भाई अगर मैं पीएचडी में इंटरेस्टेड हूँ, मैं मालिकुलर में इंटरेस्टेड हूँ, तो एल्गी उतना मुझे ज़रूरत नहीं है एल्गी का फिजियोलॉजी ये सब पढ़ने का। बेसिक्स मुझे आता है, इस इनफ। तो ज़्यादा टेंशन कोई नहीं लेगा, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं मैं ये कवर करने के बाद Phycology जैसे ही कवर करूँगा, एक लास्ट वीडियो बनाऊँगा, what is most important in from the phycology, पूरा हम डिस्कस कर लेंगे। मैं लाइव सेशन आ जाऊँगा, आप सब जुड़ेंगे या तो गूगल मीट वूट कहीं भी कर लेंगे। ओके, तो चलता हूँ मैं, ज़्यादा बातें नहीं करता हूँ अभी, आ, ऐसे ही वीडियो आते रहेंगे। आप प्लीज़ वीडियो के लिए लाइक का बटन ज़रूर दबाइए। वीडियो देखते हैं, देखते देखते दबा दीजिए, दबाने में कुछ जाता नहीं आपका, लाइक का button. Okay, thank you for this video.